हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का। आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएँ। तो आज हम बनाएँगे दही भल्ले। तो इसके लिए हमने ये एक कप उड़द धुली दाल ली है, ये 250 ग्राम है और इसका एक चौथाई कप हमने ये मूंग धुली दाल ली है, ये 80 ग्राम है। अब इनको इसी तरह कटोरी से आप नाप सकते हैं इसको। और अब इसे हमने पानी से पाँच छः बारी धो लिया है और इसको अब हम भिगो कर रख देंगे सात आठ घंटे के लिए। सात आठ घंटे बाद ये देखिए दाल ऐसी हो गई है, इसको चेक करेंगे तो थोड़ी फूल गई है, ये देखिए इस तरह से ये, और हाथ से तोड़ेंगे तो ये टूट जाएगी। अब इसका पानी निकाल देंगे हम ये वाला और इसको अब हम ग्राइंड करेंगे। दाल को ग्राइंड करने का एक अच्छा सा तरीका ये है कि आप इसमें दो कड़छी दाल डालें इस तरह से, इसे एक साथ नहीं पीसेंगे, ये पीसेगी नहीं, ग्राइंडर ख़राब हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा हम एक चम्मच पहले पानी डालेंगे और इसे पहले हम हल्का सा पीसेंगे। इसे एकदम नहीं पीसना, पहले हल्का सा प्लस मोड पे जैसे करते हैं ना, इसको बस थोड़ा सा हम इस तरह से पीस लेंगे दाल को। और फिर ग्राइंडर में फिर से ये एक कड़छी दाल डाल देंगे और अब हम इसमें दो चम्मच पानी डाल देंगे इस तरह। लगभग हमने ये तीन चम्मच पानी डाल दिया है और अब इसे दोबारा से पीस लेंगे हम इस तरह से। और इसे हमने महीन नहीं पीसना, थोड़ा हल्का सा दरदरा रहना चाहिए इसमें, ये देखिए इस तरह से। और पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना, दो चम्मच या तीन चम्मच ही डालना है। ये देखिए इस तरह ये गाढ़ा पेस्ट हो जाएगा। जब आपका इस तरह से पिसेगा तभी आपके दही भल्ले अच्छे बनेंगे। अब हम इसे एक इस तरह बड़े पतीले में निकाल लेते हैं। ये देखिए ये इस तरह से हमारा ये गाढ़ा गाढ़ा पेस्ट होना चाहिए। आप अगर इसे बिल्कुल महीन पीस लेंगे ज़्यादा पानी डाल के तो ये दही भल्ले बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। इसी तरह हमने अब ये दूसरी दाल जो बची हुई है उसे भी पीस लेना है। ये पहले हम निकाल लेते हैं सारा इसको इस तरह। और देखिए अब इसी ग्राइंडर में हम फिर से दाल डाल देंगे। सेम प्रोसीजर है, दो कड़छी डालेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसको थोड़ा सा पीसेंगे और फिर दोबारा सारी दाल डाल के इस तरह दो चम्मच पानी डाल के फिर से पीस लेंगे। इस तरह पीसना है हमने दाल को बिल्कुल ऐसे ही। ये देखिए अब हम इस सारी दाल को निकाल लेते हैं इस तरह से। ये देखिए ये गाढ़ा सा घोल है बिल्कुल। और आप इसे चेक कर सकते हैं हाथ से। ये देखिए ये ना ज़्यादा महीन है और ना ज़्यादा मोटा है, बस इसमें हल्के हल्के दाने आएंगे इस तरह से। ये हमारा पेस्ट तैयार है। अब इसमें हम एक पिंच हींग डाल देते हैं।
इस तरह से आप इसमें नमक ना डालें, बस हींग ही डालें। और अब हम इसको इलेक्ट्रिक बीटर से इस तरह कम से कम पाँच मिनट तक बीट करेंगे। इस तरह से ये देखिए, इस दाल को आप जितना बीट करते हैं हमारे दही भल्ले उतने ही अच्छे बनते हैं। अगर आप इलेक्ट्रिक बीटर से बीट नहीं करना चाहते, हाथ से बीट करना चाहते हैं, तो आप इसे हाथ से भी बीट करें तो आपको कम से कम पंद्रह मिनट इसे बीट करना चाहिए, ताकि आप जितना इसको फेंटेंगे हमारे दही भल्ले उतने ही अच्छे बनेंगे। ये देखिए इस तरह से ये हमारी बीट हो गई है दही भल्ले का पेस्ट। ये देखिए, और इसको ऐसे चेक कर सकते हैं आप, जब कड़छी को उल्टा करेंगे तो हमारा जो ये पेस्ट है ये नीचे नहीं गिरेगा। इस तरह से ये देखिए, ये हमारा बैटर तैयार है। आप एक और तरीका भी है चेक करने का, एक कटोरी में पानी लें, उसमें थोड़ा सा इस तरह आप बैटर डाल दें। ये देखिए एकदम ये पानी के ऊपर फ्लोट कर गया है, तो इसका मतलब हमारा बैटर एकदम तैयार है। अब हम इसके दही भल्ले तलते हैं। देखिए थोड़ा सा हम तेल गरम करेंगे, उसमें तेल गरम होने के बाद हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं डाल के बैटर को। ये देखिए आपका तेल बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए कि एकदम जाते ही हमारे दही भल्ले जल जाए। इस तरह थोड़ा सा बैटर लेंगे हाथ से और इस तरह कढ़ाई के किनारे किनारे पर हम डालेंगे। ये देखिए थोड़ी थोड़ी झाग बन रही है इसमें। ये देखिए इस तरह से आप हल्के हल्के हाथों से और थोड़ा सा गैप बनाते हुए हम इसको डालेंगे बैटर को, क्योंकि अगर हम साथ साथ डालेंगे तो हमारे दही भल्ले चिपक जाएंगे, क्योंकि ये अभी तेल में जाकर काफ़ी फूल जाएंगे। ये देखिए, और इसको अब हमने कड़छी से नहीं पलटना, ये खुद ब खुद ऊपर आ जाएंगे। जैसे ही ये तल जाएंगे और ये ऊपर आ जाएंगे तब हम इस पर कड़छी से इस तरह हम इसको अलट पलट देंगे। ये देखिए, अगर आपका कोई दही भल्ला नहीं छूट रहा तो उसको छेड़े ना, वो अपने ऊपर आ जाएगा। बाकियों को आप इस तरह से पलट दें, इस तरह से। ये देखिए, अब देखिए वो भी अपने आप आ गए हैं ऊपर। और इस तरह इन्हें हम फ्राई कर लेंगे। इन्हें हम लाइट ब्राउन करना है, हमने डार्क ब्राउन नहीं करना। अब इन्हें पानी में डालना है तो एक बाउल में हम पानी लेंगे, उसमें एक पिंच हींग और नमक डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अब ये हमारे भल्ले भी ब्राउन हो गए हैं लाइट। अब इन्हें निकाल लेंगे हम इस तरह से। ये देखिए इन्हें हम एक छन्नी में निकाल देते हैं ताकि एक्स्ट्रा ऑयल हमारा निकल जाए इस तरह से। और अब हम इसे इन पानी में डाल देंगे। ये देखिए भल्ले हमने काट के दिखाया है, ये ठीक है, बिल्कुल बन गया। और इसी तरह हमने ये दूसरा बैच तैयार कर लिया है इस तरह से। अब इन्हें निचोड़ लेंगे। आधा घंटा हमने पानी में रखा है इन्हें भल्लों को। ये देखिए इस तरह से ये पानी हल्का सा निचोड़ लेंगे। और दही को हमने फेंट लिया है इस तरह से, ठंडी दही को। और अब प्लेटिंग करेंगे। इस तरह हम इस सभी भल्लों को निचोड़ के इस तरह प्लेट में लगा देंगे हम इस तरह से। ये देखिए आपने उतने ही भल्ले पानी में भिगोने हैं जितने आपने खाने हैं। ये देखिए, और अब इसके ऊपर डाल देंगे हम दही और चटनी। ये चटनी लिए हरी वाली है और वो इमली की खट्टी मीठी फ्रूट वाली चटनी है। इस तरह से अब हम इसके ऊपर पहले दही डाल देते हैं। दही आप अपनी मर्ज़ी से जितना मर्ज़ी डाल सकते हैं इस तरह से। और अब इसके ऊपर ये हमने फ्रूट वाली चटनी डाल दी है इमली की, और थोड़ी सी और डाल देते हैं। इसकी मैं आपको रेसिपी सेंड कर दूंगी। और ये हरी चटनी डाल दी है हमने, ये भी हमने घर पे ही बनाई थी, पहले से ही बना के रखी हुई है। अब डाल देंगे नमक, थोड़ा सा हम इस पे डाल देंगे Black Pepper इस तरह से, और थोड़ी सी हम इस पे Chat Masala डाल देंगे और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डाल देंगे और अदरक के टुकड़े से सजा देंगे। थोड़े से हमने चुकंदर के पीसेस डाल दिए हैं और थोड़े से हमने इसमें अनार के दाने डाल दिए हैं। थोड़ी सी ऊपर से फिर से दही डाल देते हैं और धनिया पत्ता से हम इसे सजा देते हैं। ये हमारी चाट तैयार है। ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं भल्ले ये एकदम से। ये देखिए, आप इसे बनाएं, खाएं, एंजॉय करें अपने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। आपको एक बारी फिर से होली की ढेर सारी मुबारकबाद। मैं मिलती हूँ दोबारा। बाय।